Hi everyone, welcome to Scientia Brainery. तो आप सभी का agriculture current affairs and GK 2022 के सेकंड एपिसोड में स्वागत है। हमने 2021 में भी 18 एपिसोड कवर किए थे इसके, और अभी 2022 का ये हमारा सेकंड एपिसोड है। तो जो भी हमारे Agriculture Current Affair के एपिसोड्स हैं 2021 में, 2022 में, और जो हमारी General Agriculture की MCQ series है, हॉर्टिकल्चर MCQ series है, वेजिटेबल साइंस की MCQ series है, तो ये सभी आपके जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं रिलेटेड टू एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर, तो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो जितना हो सकता है आप लोग सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। तो आज की डिस्कशन हम स्टार्ट करते हैं। तो first question is, drone Shakti scheme was launched in the union budget of dash by government of India. तो कौन से यूनियन बजट में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ड्रोन शक्ति स्कीम लॉन्च की? इसका राइट आंसर है आपका सी, 2022 में। रिसेंटली 2022 में ही आपको पता होगा यूनियन बजट पेश किया गया, तो उस बजट में ही जो ड्रोन शक्ति स्कीम है वो लॉन्च की गई by the government of India, जिसका मेन मोटो ये था कि जो ड्रोन्स हैं उसकी एप्लीकेशंस को इन एग्रीकल्चर और डिफरेंट अलाइड एक्टिविटीज में तो उसको स्ट्रेंथन करना। हमें पता है ड्रोन्स का यूज जो है हम एग्रीकल्चर में कहाँ कहाँ कर सकते हैं, डिजिटाइजेशन ऑफ लैंड रिकॉर्ड्स में, क्रॉप असेसमेंट में, इंसेक्टिसाइड स्प्रे करने में, पेस्टिसाइड स्प्रे करने में, न्यूट्रिएंट एप्लीकेशन में, तो उन सभी में ड्रोन्स की एप्लीकेशंस हैं जिनको कि हम किसान ड्रोन का नाम दिया गया है। तो इसी कंटेक्स्ट में 18 फरवरी 2022 को जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, ही फ्लैग्ड ऑफ 100 किसान ड्रोन्स, जिनका की यूज किया जाएगा फार्मर्स के द्वारा for spraying pesticides in their field. तो आप देख सकते हैं कि इसी को प्रमोट करने के लिए, ड्रोन्स की एप्लीकेशंस को प्रमोट करने के लिए एग्रीकल्चर में ये जो ड्रोन शक्ति स्कीम है ये लॉन्च की गई। Next is Organic India Private Limited honoured the top 5 organic farmers recently with which award? Organic India Private Limited एक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट बनाती है, कंपनी है, तो इन्होंने रिसेंटली जो टॉप 5 ऑर्गेनिक फार्मर्स है उनको एक अवार्ड से सम्मानित किया। तो ये कौन सा अवार्ड है? जिसका राइट आंसर है आपका ए, धरती मित्र अवार्ड्स। जो ऑर्गेनिक इंडिया प्राइवेट लिमिटेड है, आपको पता है एक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स बनाने वाली कंपनी है, तो इन्होंने in collaboration with the prestigious Dada Saheb Phalke International Film Festival, इन्होंने उस ओकेजन पे उसके साथ मिलके जो टॉप 5 ऑर्गेनिक फार्मर्स हैं उनको धरती मित्र अवार्ड से सम्मानित किया। और ये जो अवार्ड्स हैं तो commemorate the 75 years of independence, मतलब जो हमारा आज़ादी का अमृत महोत्सव चला हुआ है तो उसी के अंडर उसको कमेमोरेट करने के लिए ये धरती मित्र अवार्ड से इनको इस ओकेजन पे सम्मान किया गया। और ये जो धरती मित्र अवार्ड है ये कब इंस्टीट्यूट किया गया था इस कंपनी के द्वारा? 2017 में, 2017 में ये अवार्ड जो है वो इंस्टीट्यूट किया गया था। किस लिए? To recognise and promote organic farmers. Organic farmers को उनको रिकॉग्नाइज करने के लिए, उनको अवार्ड करने के लिए और ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर को प्रमोट करने के लिए।
Next is the first biodiversity park of Himachal Pradesh has been established recently at. तो हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में रिसेंटली हिमाचल प्रदेश का पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क जो है वो ओपन किया गया है? तो इसका राइट आंसर है आपका बी, मंडी डिस्ट्रिक्ट में। तो हिमाचल प्रदेश में जो मंडी जिला है, मंडी डिस्ट्रिक्ट में भी कहाँ पे जो बुल्ला जगह है यहाँ वहाँ पे एक कहाँ पे जंजेली वैली में, बुल्ला जगह में, बुल्ला जो एक जगह है जंजेली वैली में, तो वहाँ पे मंडी डिस्ट्रिक्ट में हिमाचल प्रदेश का पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क जो है वो ओपन किया गया है। तो ये जो बायोडाइवर्सिटी पार्क है इसका मेन मकसद क्या है, इसका मेन जो मोटो है to conserve the biodiversity, particularly जो हर्बल गार्डन्स हैं, जो हर्ब्स हैं, तो मतलब एक तरह से जो एंडेंजर्ड हिमालयन हर्ब्स हैं उनको कंजर्व करने के लिए ये जो बायोडाइवर्सिटी पार्क है ये ओपन किया गया है। Next is the weather based crop insurance scheme launched recently for which spice crop. अभी रिसेंटली एक weather based crop insurance scheme जो वो लॉन्च की गई है, तो कौन सी स्पाइस क्रॉप के लिए लॉन्च की गई? इसका राइट आंसर है आपका बी, कार्डेमम के लिए। तो आप देख सकते हैं कि जो कॉमर्स मिनिस्टर हैं श्री पीयूष गोयल जी, तो उन्होंने लॉन्च की weather based crop insurance scheme for the cardamom growers in the Western Ghats. तो जो कार्डेमम कल्टीवेशन है उसको प्रमोट करने के लिए ये जो weather based crop insurance scheme है, ठीक है, ये लॉन्च की गई। और इस स्कीम के अंडर जो है लगभग 2500 हेक्टेयर एरिया जो है कार्डेमम का उसको कवर किया जाएगा और इससे जो स्मॉल स्केल फार्मर्स हैं उस डिस्ट्रिक्ट में उनको हेल्प मिलेगी, उनको प्रॉफिट जो है, उनके इकोनॉमिक स्टेटस जो है उसको इम्प्रूव करने में, एनहांस करने में इस स्कीम से उनको हेल्प मिलेगी। Next is who has been appointed as the chairman of Commission for the Agricultural Cost and Prices in 2022 by Government of India. तो आपको पता है जो Commission for Agricultural Cost and Prices है, CACP, जिसको हम CACP भी बोलते हैं, तो अभी 2022 में रिसेंटली इसके नए चेयरमैन जो अपॉइंट किए गए हैं, तो इसका राइट आंसर है आपका ए, विजय पॉल शर्मा। तो जो श्री विजय पॉल शर्मा जी हैं इनको दूसरी बार इनको री अपॉइंट किया गया है as the chairman of Commission for Agricultural Cost and Prices. ठीक है, तो ये जो Commission for Agricultural Cost and Prices है इसका मेन मोटो क्या होता है? तो इसका आप देख सकते हैं कि श्री विजय पॉल शर्मा जी हैं, इनको दोबारा से री अपॉइंट किया गया है। जो Commission for Agricultural Cost and Prices है ये directly Ministry of Agricultural Farmer Welfare के अंडर आता है। तो इसकी बात करें तो जो Commission for Agricultural Cost and Prices है, तो सबसे पहले इसका जो एग्जिस्टेंस में आया था कब, 1965 में। उस टाइम इसका जो नाम था एग्रीकल्चरल प्राइसेस कमीशन था। उसके बाद 1985 में ये बन गया आपका CACP, यानी कि Commission for Agricultural Cost and Prices. तो इसमें एक चेयरमैन होता है, मेंबर सेक्रेटरी होता है, एक ऑफिशियल मेंबर होता है, दो नॉन ऑफिशियल मेंबर होते हैं। जो दोनों ऑफिशियल मेंबर होते हैं, नॉन ऑफिशियल मेंबर होते हैं, ये दोनों फार्मिंग कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं। और CACP का मेन काम क्या होता है? मिनिमम सपोर्ट प्राइस को रिकमेंड करना।
Next is Union Minister for Food Processing Industries recently launched 6 brands developed as part of the One District One Product approach under a central scheme of। अभी रिसेंटली जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं for the food processing industries, उन्होंने 6 ब्रांड प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च किए, किसके under? One district one product scheme के अंडर। तो ये जो one district one product scheme है ये किस अम्ब्रेला स्कीम के अंडर है? इसका राइट आंसर है आपका डी, PMFMES। PMFMES का मतलब Pradhan Mantri formalisation of micro food processing enterprises scheme. तो ये जो एक अम्ब्रेला स्कीम है, इसके अंडर जो one district one product scheme है, हर जिले का एक फेमस प्रोडक्ट होगा, ठीक है। तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट उसको प्रमोट करना, तो उसके अंदर 6 न्यू ब्रांड प्रोडक्ट जो लॉन्च किए गए रिसेंटली। तो आप देख सकते हैं जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं श्री पशुपति कुमार पारस, उन्होंने 6 ब्रांड प्रोडक्ट जो है वो under the one district one product scheme के अंदर लॉन्च किए, जो कि एक सेंटर के द्वारा स्पॉन्सर्ड स्कीम है, किसके अंडर? PMFMES के अंडर। तो ये जो स्कीम है सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है PMFMES, इसका मेन एम क्या है? To provide financial, technical and business support for upgradation and setting up of 2 lakh micro food processing units based on one district one product approach for a period of 5 years, 2020-21 से 2024-25 तक। और इसके लिए कितना आउटले है? With an outlay of 10,000 crore rupees. तो ये 6 प्रोडक्ट जो है, 6 ब्रांड प्रोडक्ट जो अभी लॉन्च किए गए, ये कौन कौन से हैं? अमृत फल, कोरी गोल्ड, कश्मीरी मंत्रा, मधु मंत्रा, Somdana and whole wheat cookies of Delhi bakes. तो अमृत फल की बात करें तो अमृत फल जो है वो जो ब्रांड अमृत फल है ये एक आंवला जूस है, ठीक है। आंवला जूस जो कि बिलोंग करता है कहाँ को? Under the one district one product scheme के अंडर, गुरुग्राम हरियाणा। जो कोरी गोल्ड ब्रांड है, कोरी गोल्ड ब्रांड मतलब it is developed for coriander powder, जो कि आइडेंटिफाई किया गया है ODOP के अंडर, कोटा राजस्थान से। ब्रांड कश्मीरी मंत्रा जो कि मेनली कश्मीरी लाल मिर्च का जो प्रोडक्ट है, कहाँ से? कुलगांव जम्मू एंड कश्मीर से। अगर ब्रांड मधुमंत्रा की बात करें तो ये डेवलप किया गया under ODOP concept for honey from Saharanpur Uttar Pradesh से। जो होल व्हीट कुकीज हैं तो ये सेकंड प्रोडक्ट है दिल्ली बेक्स का, ठीक है। और जो ब्रांड सोमदाना है ये डेवलप किया गया है under ODOP concept of millets from Thane Maharashtra से। आप देख सकते हैं कि जो ये स्कीम है Pradhan Mantri formalisation of micro food processing enterprises scheme, इसके अंडर है आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंडर है, किसके under? Ministry of food processing industries, government of India. Next is आप देख सकते हैं कि जो ये PMF scheme है इसके डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि one district one product scheme है इसके अंडर, फिर अपग्रेड करना किसको, individual micro food processing units को, जो सपोर्ट करना, सीड कैपिटल टू जो आपके सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, फिर कॉमन इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना, ब्रांडिंग मार्केटिंग सपोर्ट प्रोवाइड करना, कैपेसिटी बिल्डिंग करना, ट्रेनिंग प्रोवाइड्स करना।
Next is recently Tamil Nadu Agricultural University TNU, they have released new variety of rice TRY5 for sodic soil conditions using। तो अभी रिसेंटली जो TNU है उन्होंने एक नई वैरायटी डेवलप की है राइस की TRY5, जो कि सोडिक सॉइल कंडीशन के लिए सूटेबल है। तो ये किस ब्रीडिंग टेक्निक को यूज करके डेवलप की गई? जिसका राइट आंसर है आपका बी, म्यूटेशन ब्रीडिंग। तो आप देख सकते हैं कि जो ये वैरायटी है TRY5 एक शॉर्ट ड्यूरेशन वैरायटी है, जो कि इससे पहले जो वैरायटी थी TRY2 उससे भी बेटर परफॉर्मिंग है, उससे सुपीरियर है। और ये जो वैरायटी है म्यूटेशन ब्रीडिंग टेक्निक के द्वारा डेवलप की गई है और बहुत ही सूटेबल है जो तमिलनाडु के कुरुवाई एंड नवाराई सीजन है उन। और ये जो वैरायटी है ये this is also resistant to your blast and brown leaf spot disease के लिए। और इंसेक्ट की बात करें तो brown plant hopper, green leaf hopper, white black plant hopper, इनके लिए भी टॉलरेंट है। Next is GI tag Marayur jaggery from the Kerala has been exported recently to। एक मारायूर जैगरी है केरला से जिसको कि GItag भी मिल चुका है। तो अभी रिसेंटली इसका फर्स्ट कंसाइनमेंट जो एक्सपोर्ट किया गया कहाँ को? इसका राइट आंसर है आपका बी, दुबई को। आप देख सकते हैं कि ऑन 13 जैन 2022 में जो एपीडा है, agricultural and processed food products export development authority, उन्होंने फर्स्ट कंसाइनमेंट जो है इस GItag Marayur jaggery की, इसकी फर्स्ट कंसाइनमेंट जो वो एक्सपोर्ट की गई कहाँ के लिए? दुबई UAE के लिए। अगर हम नॉर्मली जैगरी की बात करें तो जैगरी क्या होती है? जैगरी जो एक अनरिफाइंड नेचुरल शुगर होती है without any chemicals. Unrefined natural sugar, इसमें कोई भी केमिकल नहीं ऐड होता है। और 70% ऑफ the world की जो 70% जैगरी है वो अकेला इंडिया प्रोड्यूस करता है। तो आप कह सकते हैं कि इंडिया जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है वर्ल्ड में इस जैगरी प्रोडक्शन में, ट्रेडर भी लार्जेस्ट है, एक्सपोर्टर भी लार्जेस्ट है। तो आप देख सकते हैं कि पोटेंशियल की बात करें तो इंडिया ने रिसेंटली 2020-21 में लगभग 358 मिलियन US dollar का जो जैगरी है वो एक्सपोर्ट किया, और उसमें भी जो केन जैगरी है अबाउट 30 मिलियन US dollar जो है वो केन जैगरी एक्सपोर्ट की, जो कि जिसमें भी 12% जो वो शेयर था वो केरला से था। और जो मेजर डेस्टिनेशन थी एक्सपोर्ट की वो कौन सी थी? Malaysia, USA, Nepal, UAE, UK। Next is as per the draft proposal the ideal moisture content for procurement may be reduced from 14% to। अभी रिसेंटली एक government of India draft proposal दिया है जिसके अकॉर्डिंग ये डिसाइड किया गया कि जो व्हीट में आइडियल मॉइस्चर कंटेंट है वो 14% की बजाय कितना होना चाहिए, इसका राइट आंसर है आपका बी, 12%। तो आप देख सकते हैं कि after the discussion with union minister of consumer affair and food and public distribution and food corporation of India, जो कि प्रोक्योर करता है, आपको पता है जो FCI है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, वो आपका जो भी व्हीट है, राइस है, ग्रेन्स को प्रोक्योर करती है और उसके बाद उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, स्टोर करके रखा जाता है, ठीक है, बफर स्टॉक बना के रखा जाता है या पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उसमें दिया जाता है, डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। तो जो आप नेचुरली बात है, जो आप प्रोक्योर करते हो तो किसी परफेक्ट मॉइस्चर परसेंट लेवल पे, मॉइस्चर कंटेंट लेवल पे उसको प्रोक्योर किया जाता है, चाहे वो व्हीट है चाहे राइस है, एक सेफ मॉइस्चर लेवल पे उनको ड्राई किया जाता है ताकि वो खराब ना हो। तब ये डिसाइड किया गया है कि जो फार्मर को MSP दिया जाता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया जाता है, और FCI जो उनसे व्हीट या पैडी लेती है तो उसका जो सेफ मॉइस्चर लिमिट है तो वो 12% कर दी है। व्हीट के लिए 12% होनी चाहिए जो कि 14% थी पहले, और राइस के लिए, पैडी के लिए 16% होनी चाहिए जो कि पहले 17% थी, ठीक है। तो इस मूव से, ये जो मूव है अभी एक्सेप्ट नहीं हुआ है, अभी प्रपोजल दिया गया है। तो इस मूव से एक तो फार्मर्स को क्या बरी है, फार्मर्स को क्या चिंता है, तो आप देखें कि जो फार्मर्स से जब हम व्हीट प्रोक्योर करते हैं, FCI जो है व्हीट प्रोक्योर करता है, पैडी प्रोक्योर करता है, तो एक तो दो रीजन है। एक तो जब मॉइस्चर परसेंटेज लेवल है 14% है 12%, तो ये बहुत मुश्किल है फार्मर्स के लिए वो ड्राई कंडीशन प्रोवाइड करना, क्योंकि एक तो कई बार अनसीजनल रेनफॉल हो जाता है, और दूसरी बात यह है कि उनके पास शेल्टर्ड स्टोरेज स्ट्रक्चर्स नहीं है, स्पेसेस नहीं है फार्मर के पास जहाँ पे वो अपने प्रोडक्ट को, अपनी व्हीट या पैडी को रख सके स्टोर करके, और वहाँ पे उसको सेफ मॉइस्चर लेवल तक ड्राई किया जा सके, उतना स्पेस नहीं है उनके पास। तो ये दो जो चैलेंजेस हैं फार्मर्स के लिए, बहुत ही चैलेंजेस हैं। बट दूसरी तरफ जो FCI उसका कहना है कि अगर हम इसको 12% मॉइस्चर तक ले आएंगे, अगर मॉइस्चर लेवल को व्हीट में और स्टोर करेंगे, और राइस में जैसे 16% है, तो उससे क्या होगा कि जो प्रोडक्ट जो है उसकी जो वैलिडिटी है वो ज़्यादा टाइम के लिए उसकी शेल्फ लाइफ रहेगी, और दूसरी बात है कि डिजीज़ है वो दूसरा अटैक भी कम होगा। तो मतलब दोनों बेसिस है, बट इसमें प्रॉब्लम यही है कि जो फार्मर्स के लिए बहुत ही चैलेंजिंग है ये चीज़, क्योंकि उनके पास एक तो अनसीजनल रेनफॉल हो जाता है, उस वजह से भी वो ड्राई नहीं कर सकते हैं, दूसरा स्टोरेज स्ट्रक्चर्स नहीं है। तो ये देखना होगा कि अब इसमें पर आगे गवर्नमेंट क्या डिसीजन लेती है और क्या इस पर निकल के आता है, कंक्लूजन आता है। So this was all about today. अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें। जय हिंद।